नमस्कार दोस्तों, Lifeline Astro चैनल में आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि इससे पहले शुक्र देव जो हैं, उनके बारे में बात हुई। बारह भाव होते हैं कुंडली में, बारह भाव में अलग अलग भाव में कैसा रिजल्ट देते हैं शुक्र अपना, कैसा परिणाम देते हैं। आज बात करेंगे बृहस्पति देव। गुरु जो हैं, बारह भाव में अलग अलग भाव में अपना कैसा रिजल्ट देते हैं। तो सबसे पहले लगन में देखेंगे, लगन में बृहस्पति अगर बैठे हुए हैं तो अपना कैसा रिजल्ट देंगे, आइए जानते हैं। आपको पता होगा बृहस्पति ग्रह जो हैं एक नैसर्गिक शुभ ग्रह माने गए हैं, बहुत अच्छे ग्रह माने गए हैं बृहस्पति। गुरु वैसे तो देखा जाए तो धर्म के हिसाब से देखा जाए, बुद्धि के हिसाब से देखा जाए और संतान के कारक माने गए हैं, विवाह के कारक माने गए हैं, लेकिन कुंडली में ऐसा कोई भाव नहीं होता है जिससे संबंधित जो फल हैं, जिस भाव से संबंधित जो फल हैं वो बृहस्पति देव में वो फल ना मिलते हों, क्योंकि बृहस्पति देव बहुत सारे ऐसे फल हैं जिनके कारक माने गए हैं। बृहस्पति देव कुंडली में अगर अच्छे हैं तो आप ये समझ लीजिए लाख दोष होने पर भी कुंडली में आपके जीवन में कहीं ना कहीं अच्छाइयाँ रहती हैं, शुभ रिजल्ट मिलते रहते हैं। लग्न का बृहस्पति कई मायनों में महत्वपूर्ण होता है। लग्न में बृहस्पति जातक को विद्या की ओर हर तरीके से विद्या को अर्जित करने वाला बनाता है। वो हर संभव प्रयास करके विद्या अर्जित करता है। लग्न में गुरु कुछ नया करने की ललक जो होती है वो रखता है। लग्न में बृहस्पति ज़्यादातर अध्यापन जो होता है, अध्यापक वगैरह जो होते हैं उसके क्षेत्र में जो होता है, आपका व्यवसाय जो होगा इस लाइन में होता है, शिक्षा के क्षेत्र में हो जाता है। लग्न का गुरु दीर्घायु निरोगी बनाता है, जीवन में संघर्ष देता है मगर अंत में विजयी जरूर बनाता है। इसमें एक चीज कुछ कमी भी होती है, लग्न का बृहस्पति अहंकारी भी बनाता है, क्योंकि बृहस्पति देव जो हैं बुद्धि के कारक माने गए हैं, तो लग्न में बैठे, लग्न पूरा शरीर के हिसाब से देखा जाता है लग्न को, तो यहाँ पे बैठे बृहस्पति थोड़ा अहंकार को भी बढ़ावा देते हैं। गुरु बहुत ही शुभ ग्रह हैं। गुरु देवत्व से पूर्ण ग्रह माने जाते हैं, पूर्ण ग्रह माने जाते हैं। केंद्र या त्रिकोण भाव में गुरु सारे दोष को दूर कर देते हैं और लग्न में अगर बैठे हैं तो दोनों भाव जो होते हैं त्रिकोण के, उन पे दृष्टि होती है इनकी, पाँचवें पे भी और नवे भाव पे भी दृष्टि होती है और इनकी शुभ दृष्टि मानी गई है बहुत। कर्क राशि में गुरु उच्च के होते हैं और मकर में नीच के होते हैं। इसी प्रकार से विषम राशि यानी मेष, मिथुन, सिंह, तुला, धनु, कुंभ का गुरु प्राय शुभ एवं कल्याणकारी होता है। और सम राशि जो है वृषभ, कर्क, कन्या, वृश्चिक, मकर और मीन का गुरु जातक को पित्त से संबंधित रोग देता है। अग्नि तत्व राशि जो होती है मेष, सिंह, धनु, इसमें लग्न का गुरु अगर बैठा है तो जातक को सफल वकील, प्रोफेसर, न्यायाधीश, न्याय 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 गायक वगैरह, कवि या उपदेशक बनाता है। भूतत्व राशि जो होती है वृषभ, मकर, कन्या राशि का गुरु जातक को धन संचय में बाधक बनता है। ऐसा जातक आय से अधिक व्यय करके परेशानी उठाता है। इसी प्रकार से वायु तत्व राशि जो होती है तुला, कुंभ, मिथुन, इसमें लग्न का गुरु जातक को चिकित्सक, अध्यापक व सफल वकील बनाने के लिए शुभ है। जल तत्व राशि जो है कर्क, वृश्चिक और मीन, इसमें लग्न का बैठा गुरु जो है डॉक्टर के लिए बहुत शुभ होता है, ऐसा बताया गया है। लगन में बृहस्पति होने पर कैसा इसका फल होता है, इसके बारे में फल दीपिका पुस्तक बहुत चर्चित पुस्तक है। इसमें भाव फलाध्याय में श्लोक नंबर चौदह में बताया गया है। श्लोक नंबर चौदह में पहली पंक्ति जो है उसमें इसके बारे में बताया गया है, शोभावान सुकृति चिरायुर भयो लग्ने गुरु सात्मजो। इसका मतलब है कि लगन में गुरु हो तो व्यक्ति जो होता है आकर्षक व्यक्तित्व का धनी होता है, आकर्षक होता है और ऐसा व्यक्ति जो होता है धार्मिक प्रवृत्ति का भी होता है और व्यक्ति की उम्र बहुत लंबी होती है, दीर्घायु होता है और निर्भय होता है। इसके अलावा लग्न में बृहस्पति होने पर व्यक्ति पुत्रवान होता है, उसके पुत्र जो होते हैं अधिकता होती है, पुत्र ज़्यादा होते हैं ऐसे व्यक्ति के जिनके लग्न में बृहस्पति होता है। लग्न में बृहस्पति होना बहुत अच्छा होता है, बहुत अच्छा माना गया है। इसकी तीन दृष्टियाँ होती हैं। इसकी पहली दृष्टि पांचवें भाव पर होती है जो संतान का भाव है, और संतान का भाव होने पर ही व्यक्ति जो होता है पुत्रवान होता है, क्योंकि बृहस्पति की दृष्टियाँ जो होती हैं बहुत ही शुभ होती हैं। और दूसरी दृष्टि इसकी सातवें भाव पे होती है। सातवां भाव विवाह का भाव है, जो पत्नी का स्थान माना गया है। पत्नी के स्थान पर दृष्टि होने से विवाह का सुख इसको प्राप्त होता है ऐसे व्यक्ति को।
नवी दृष्टि जो होती है, नवम भाव के ऊपर होती है, नवम भाव भाग्य भाव होता है, धर्म का भाव होता है। नवी दृष्टि होने पर व्यक्ति जो होता है, धार्मिक प्रवृत्ति का भी होता है। बृहस्पति देव के लिए कुछ भ्रांतियाँ हैं कि बृहस्पति जिस भाव में बैठे होते हैं, उस भाव का नाश करते हैं, इनकी दृष्टियाँ बहुत शुभ होती हैं। लेकिन ये भ्रांति है, इसके ऊपर एक वीडियो बनाया था, पिछला वीडियो जो पड़ा है, प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं, बृहस्पति देव जिस भाव में बैठते हैं, उस भाव का नाश करते हैं या नहीं करते हैं, इस टॉपिक पर वीडियो है, आप देख सकते हैं। बृहस्पति देव के बारे में ये भ्रांति, इसके बारे में कारको भाव नाशाय सूत्र के अनुसार कारक भाव में अगर कारक ग्रह होते हैं तो उस भाव का नाश करते हैं। ऐसा होता है क्योंकि कारक भाव अगर उसी भाव में बैठे होते हैं तो उस भाव का नाश करते हैं, लेकिन बृहस्पति के बारे में ऐसा नहीं है, और भी ग्रह जो होते हैं ऐसा होता नहीं है, क्योंकि अगर अपनी ही राशि के बैठे हैं तो कहीं कहीं पे वो कोई योग बना रहे होते हैं। उसी प्रकार से बृहस्पति अगर उच्च के बैठे हुए हैं, अच्छे भाव में बैठे हुए हैं, कारक भाव, क्योंकि लगभग ऐसे कोई भाव नहीं है जिनका फल जो होता है, ज़्यादातर भाव ऐसे हैं जिनका फल बृहस्पति देव के फल के लगभग मिलता जुलता है, क्योंकि बृहस्पति देव काफ़ी हर भाव के फल जो होते हैं उनके हिसाब से उनके फल होते हैं। क्योंकि आप धर्म के या किसी भी भाव के बारे में अगर बात करेंगे बचत के, तो बचत का भाव, धन का भाव जो होता है बृहस्पति देव को धन के भाव से देखा जाता है। बुद्धि का सातवां पांचवा भाव होता है, उसको भी बृहस्पति देव के हिसाब से देखा जाता है। और संतान भाव भी होता है, संतान के कारक भी होते हैं बृहस्पति देव, विवाह के कारक भी हैं, सातवां भाव जो होता है। धर्म के नवा भाव होता है, सुख के कारक होते हैं, चौथा भाव होता है सुख का। इसी प्रकार से सफलता अगर आपको मिलती है तो बृहस्पति देव का बहुत बड़ा रोल होता है, गुरु का बहुत बड़ा रोल होता है उसमें। तो संघर्ष का भाव दसवां भाव होता है। तो इस हिसाब से देखा जाए ज़्यादातर भाव जो होते हैं बृहस्पति देव से संबंधित होते हैं। इसीलिए अगर ऐसा है कि उस भाव का नाश करेंगे तो सारे भाव उसमें आ जाते हैं, इसलिए ऐसा नहीं होता है। बृहस्पति देव बहुत शुभ ग्रह होते हैं और अवस्थाएँ उनकी देखनी चाहिए कि अवस्था किस अवस्था किस अवस्था में बैठे हुए हैं, ये चीज़ देखना चाहिए। अवस्थाएँ बहुत ज़रूरी होते हैं देखना, क्योंकि अवस्था के हिसाब से उसके फल में अंतर आ जाता है। अवस्थाएँ अच्छी हैं, उच्च की हैं, उच्च के अगर बैठे हैं यहाँ पे तो उस हिसाब से फल होगा, क्योंकि कुछ ऐसे लोग हैं जिनकी एक ही राशि में एक ही भाव में कोई ग्रह बैठे होते हैं, उनके भाव, जो फल होते हैं, भाव फल और ग्रह के फल में अंतर आ जाता है। तो इस प्रकार से देखना चाहिए। तो दोस्तों, आपने जाना बृहस्पति अगर लगन में बैठे हैं तो कैसा फल देंगे। अगले वीडियो में धन भाव के बारे में बात करेंगे, बृहस्पति धन भाव में है तो अपना कैसा रिजल्ट देंगे इसके बारे में चर्चा करेंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो कृपया सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और हमारे चैनल से जुड़ जाएं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद मित्रों।